Hello guys, welcome back to my channel. आज हम करने जा रहे हैं स्टार्ट नया topic temperature stress या फिर thermal stress. ओके, पहला topic हमारा कवर हो चुका है stress and strain का, उसकी वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। ठीक है, तो पहले वो देख लीजिएगा जिसने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है। उसके क्वेश्चन आंसर भी मैंने करवा दिए हैं, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन करवाए थे, ठीक है, वो भी देख सकते हैं आप। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा नया आज का topic temperature stress. देखिए, जो अभी तक हम पढ़ते हुए आए हैं, जैसे बार है, सपोज हमने लोड लगाया कोई टेंसाइल लोड पी, तो स्ट्रेस जो यहाँ पे जनरेट होएगी बॉडी में, इंटरनल स्ट्रेस। ओके, तो क्या होती है ये, sigma equal to P by A, ये फॉर्मूला होता है उसका। इसे ये जो हमने अभी तक स्ट्रेस पढ़ी थी इसको कहते थे हम मैकेनिकल स्ट्रेस। जो अभी तक हम पढ़ते आए हैं इसे कहते हैं मैकेनिकल स्ट्रेस, सिग्मा मैकेनिकल, मतलब कि एक्सटर्नल लोड के कारण जो भी हमारे बॉडी के अंदर स्ट्रेस डेवलप हो रही है उसे कहते हैं मैकेनिकल स्ट्रेस। ठीक है, ये पढ़ते हुए आए हैं। अब सपोज़ कि हमने इस बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाया, बॉडी को मतलब हीट किया या फिर टेम्परेचर कम किया यानी कि कोल्ड किया, तो इसके कारण क्या होता है, स्ट्रेस डेवलप होती है जिसको कहेंगे हम thermal stress. क्या कहेंगे, thermal stress. तो हमें ये पढ़ना है आज के topic में, thermal stress. ओके, तो कभी कभार क्वेश्चन में आ जाता है, ठीक है, प्रीवियस ईयर में भी आए हैं ऐसे क्वेश्चन कि वो पूछता है कि एक सपोज की बार है, उसमें हमने पहले से कोई लोड लगा रखा था, पहले से स्ट्रेस थी उसके अंदर, ठीक है, तो वो क्या होगी, मैकेनिकल स्ट्रेस, और बोलेगा फिर अब हमने इसके हीट अप्लाई करी, टेम्परेचर बढ़ाया बॉडी का या कम किया, तो टोटल स्ट्रेस बताइए कितनी होगी। तो हम क्या करेंगे, sigma total is equal to क्या हो जाएगा, मैकेनिकल प्लस थर्मल। ठीक है, ये बेसिक्स थे। अब स्टार्ट करते हैं हमारा एक्चुअल, अब स्टार्ट होएगा। ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में दिया होगा, हम देख लेंगे, एक क्वेश्चन मैं ऐसे भी करवाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं, सपोज़ कि हमने एक बार लिया, ओके, इसकी लेंथ है L, width है B, height है D। Okay, कुछ मैं पहले टर्म्स बता दूं, टर्म्स जो हम यूज़ करने जाएंगे आगे आगे, जो भी हमारे न्यूमेरिकल्स या जो भी हमारे डेरिवेशन वगैरह फॉर्मूलेज में आएंगे वो मैं बता दूं टर्म्स क्या क्या हैं। सबसे पहला change in temperature. Change in temperature, change in temperature क्या होता है, डेल्टा टी से डिनोट करते हैं वैसे यूजुअली, लेकिन हम क्या करेंगे इसमें, हम इसके बदले हम लिखेंगे खाली टी, टी लिखेंगे हम। ठीक है, चेंज इन टेम्परेचर को टी लिखेंगे, यूनिट्स कहेंगे इसकी, मतलब आप डेल्टा टी भी लिख सकते हैं, लेकिन ये एक याद करने में आसानी रहेगी आपको फॉर्मूलाज। ठीक है, हम आगे देखेंगे कैसे। यूनिट्स क्या है, डिग्री सेल्सियस या degree kelvin. Change in temperature होता क्या है, देखिए चेंज इन टेम्परेचर जिसे हम लिखेंगे टी, वो क्या होगा, T final minus T initial. अगर क्या हो रहा है, टेम्परेचर हम बढ़ा रहे हैं बॉडी का, और या फिर चेंज इन टेम्परेचर हम ऐसे भी लिख सकते हैं अगर टेम्परेचर कम कर रहे हैं, ठीक है, अगर हमें पॉजिटिव ही रखना है, ठीक है ना। तो ये होता है चेंज इन टेम्परेचर। क्वेश्चन में कभी कभार हमें दिया होता है वर्डिंग्स में, जैसे मैथ में पढ़ा होगा हमने कि temperature is increased by, by का मतलब क्या होता है, कुछ डायरेक्ट मतलब होता है बाय का कि चेंज इन टेम्परेचर, मतलब कि टी डिग्री सेल्सियस में दिया हुआ है। या फिर क्वेश्चन में क्या पूछेगा, सपोज इनिशियल टेम्परेचर हमारा ये TI है, फाइनल टेम्परेचर हमारा TF है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा खुद डेल्टा टी, कैसे, इस फॉर्मूले को यूज़ करके TF minus TI, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम क्या लिखेंगे, टी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला हमने देख लिया टर्म में क्या, चेंज इन टेम्परेचर, जिसे हम करने जा रहे हैं रिप्रेजेंटेशन किसकी, टी के फॉर्म में। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, अगला देखेंगे हम। अब लिखिए अल्फा। अल्फा अल्फा क्या होता है, कॉफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन या thermal expansion, coefficient of thermal expansion, okay, coefficient of thermal expansion या लीनियर एक्सपेंशन। ये क्या है, एक प्रॉपर्टी है किसी बॉडी की, मटेरियल की प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। इसकी यूनिट्स क्या होती हैं, यूनिट्स पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है, या फिर पर डिग्री सेल्सियस लिख लीजिए, पर डिग्री सेल्सियस या फिर पर डिग्री केल्विन, ठीक है। ये यूनिट्स है और ये प्रॉपर्टी है, मैंने बताया कि एक मटेरियल की, तो जिसका अल्फ़ा ज़्यादा होता है उसका, जिसका अल्फ़ा ज़्यादा होगा उसका change in length due to thermal due to temperature, rise in temperature और डिक्रीज इन टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है, ओके। जिसका अल्फ़ा ज़्यादा होगा वो ये ज़्यादा होगा, ये टर्म। अब ये टर्म क्या है, इसे कहते हैं, सेकंड टर्म ये होगी हमारी, इसे कहते हैं फ्री एक्सपेंशन, फ्री एक्सपेंशन, ठीक है, फ्री एक्सपेंशन। अब मतलब क्या हुआ हमारा कि जिस मटेरियल का अल्फ़ा ज़्यादा है उसका फ्री एक्सपेंशन ज़्यादा होगा। फ्री एक्सपेंशन क्या होता है, हमने टेम्परेचर, ये बॉडी में टेम्परेचर लगाया, इंक्रीज़ किया, सॉरी टेम्परेचर इंक्रीज़ किया सपोज, तो क्या होगा, ये बॉडी एक्सपेंड होएगी। अब जो चेंज इन लेंथ आएगा due to this temperature rise, उसे कहेंगे हम free expansion of body, okay, free expansion उसे कहते हैं, ठीक है। इसलिए टी लगा देते हैं हम खाली इसमें। जो हम नॉर्मली पढ़ते हैं, जो ये हमने देखिए लोड लगाया पी, ये पी लोड लगाया, तो यहाँ पे हमने पढ़ा था एक्सियल इलोंगेशन। एक्सियल इलोंगेशन क्या होती है, del L P L by A E, direct formula पढ़ा था, ठीक है। तो ये क्या होती है, एक्सियल इलोंगेशन। ये चीज़ अलग है और ये अलग है। इसमें टेम्परेचर का कहीं रोल नहीं था, यहाँ पे टेम्परेचर के कारण हुआ है, उसे कहेंगे फ्री एक्सपेंशन। तो ठीक है, थर्ड हमारा क्या हो गया, फ्री एक्सपेंशन।
Del free expansion del L. इसका एक फॉर्मूला आएगा, मैं पहले फोर्थ बता देता हूँ। फोर्थ होता है हमारा thermal strain. Thermal strain, thermal strain क्या होता है, एप्सिलॉन टी। Thermal strain हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, तो प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे आप तो एक कांस्टेंट लगेगा जिसे कहेंगे अल्फा, यही वाला कॉफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। तो हमारे पे फॉर्मूला आता है thermal strain का alpha T, epsilon T is equal to alpha T. Okay, यह है thermal strain. अब यहाँ देखिए ये दो चीज़ पे डिपेंड कर रहा है आपका, depends on alpha and T. देखिए टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो अल्फा टी एप्सिलॉन टी बढ़ेगा, हमारा strain बढ़ेगी, चेंज इन लेंथ बढ़ेगा। तो यहीं से हम इसका डेरिवेशन निकालेंगे किसका, फ्री एक्सपेंशन। ठीक है, फ्री एक्सपेंशन का आपको फॉर्मूला याद ही रखना है, ये हमेशा ही यूज होगा आगे thermal stress में। फ्री एक्सपेंशन का फॉर्मूला मैं देखिए डिराइव कैसे करेंगे। एप्सिलॉन टी क्या होता है, change in length upon original length, और वो है अल्फा टी। तो ये जो डेल एल आया है, अल्फा टी क्या है, एल एप्सिलॉन टी क्या है, टेम्परेचर की वजह से जो strain आया है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टेम्परेचर की वजह से जो चेंज इन लेंथ हुई है वही क्या हुई है, अल्फा टी। तो डेल एल टी यहाँ से आया हमारे पे एल अल्फा टी। ठीक है, एल अल्फा टी। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं फ्री एक्सपेंशन का फॉर्मूला क्या है, del L is equal to L alpha T. ये आपको याद रखना है, एल अल्फा टी ऐसे याद रखिए आप। एल अल्फा, जहाँ पे एल क्या है देखिए ये एल है, ये वाला भी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में। ठीक है, ये अगर ये बी है ये डी है, तो यहाँ पे ये हम ये भी लिख सकते हैं, ये डेल एल टी है ना, यहाँ पे फ्री एक्सपेंशन ऐसे डिनोट करेंगे हम। ठीक है, यहाँ पे हम ये भी लिख सकते हैं कि del B free expansion of in this Y direction, ये क्या हो जाएगा बी अल्फा टी, और ठीक है वैसे ही सिमिलरली ये क्या हो जाएगा डी अल्फा टी। ठीक है, लेकिन हमें लॉन्गिट्यूडनली ज़्यादातर यूज़ होगा, तो आपको बस फॉर्मूला याद रखिए, फ्री एक्सपेंशन क्या होता है, एल अल्फा टी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। ये तो हमें टर्म्स थी जो कुछ याद रखनी है। ओके, अब मैं आपको 6 केस बताऊंगा, ये 6 केस आपके पूरा topic कवर कर देंगे। ठीक है, टोटल हमारे 6 केस पढ़ने हैं जिससे हमारा पूरा thermal stress खत्म हो जाएगा। केस 1 देखिए, केस 1 क्या कहते हैं, एक बार लिया हमने, when bar is, लिखिए when case का नाम लिख देते हैं, क्या कौन सा केस ले रहे हैं, when bar is free to expand, ठीक है, फ्री है, फ्रीली एक्सपेंड हो सकता है बार। और हमने क्या लगाया, is subjected to increase और decrease of temperature by T degree Celsius। देखिए बाय आ गया तो मतलब डेल्टा टी दे रखा है हमें, चेंज इन टेम्परेचर दे रखा है, ठीक है। तो पहला केस ये कह रहा है कि सिंपल एक ब्लॉक रख रखा है हमने, सपोज टेबल पे रख रखा है, और हमने क्या करा, टेम्परेचर इंक्रीज़ किया। तो यहाँ बताइए क्या क्या हो सकता है। देखिए टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे तो आपको बताया मैंने कि <clears throat> thermal strain आएगा। Thermal strain क्या हो जाएगा, अल्फ़ा टी, ये फॉर्मूला आएगा। ओके, thermal strain का, thermal strain आ रहा है तो ये भी आएगा आपका, फ्री एक्सपेंशन तो आएगा ही, ठीक है। टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, फ्री एक्सपेंशन आएगा। डेल एल कैसे लिखेंगे, डेल एल टी क्या हो जाएगा, एल अल्फ़ा टी बताया मैंने, तो ये याद रखना आपको। ओके, ये लेंथ है, ये वाली एल, ठीक है। अभी ये और ये भी हो सकता है कि B alpha T D alpha T, ठीक है, ये भी वैलिड है। टेम्परेचर हम बढ़ा रहे हैं अगर, तो क्या हो रहा है, इलोंगेट हो रहा है। इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, ये देखिए इस ये वाला बार। अब आप कहेंगे सर स्ट्रेस बताइए, तो हम निकालते हैं thermal stress, ठीक है। Thermal stress क्या होती है, इस हमने जब टेम्परेचर बढ़ाया तो क्या बॉडी में कोई स्ट्रेस जनरेट हो रही नहीं हो रही। देखिए यहाँ पे कोई रेजिस्ट करने के लिए हमारे पे कोई बॉडी नहीं है, कोई रिजिड सपोर्ट नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे कोई रिजिड सपोर्ट नहीं लगा हुआ है, तो यहाँ आएगा हमारा thermal stress zero, thermal stress zero. कोई अपोज नहीं कर रहा लोड, हमें आराम से फ्रीली एक्सपेंड हो रहे हैं हम। ओके, लेकिन इस केस में देखिए आप देख रहे होंगे कि ये बार लगा है, तो आप कहेंगे कि सर ये तो रेजिस्ट करेगा तो यहाँ पे लोड लगेगा, इस कारण यहाँ पे स्ट्रेस आएगी, लेकिन नहीं, इसमें भी नहीं आएगी। दोनों में क्या है, thermal stress जीरो, क्योंकि ये यहाँ से तो फ्रीली एक्सपेंड हो सकता है, तो ये सारा मटेरियल जो भी लॉन्गेशन होगी यहाँ से हो जाएगी, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। जब भी बॉडी हो फ्रीली एक्सपेंड हो सकती है कोई भी बॉडी, तो उसमें thermal stress जनरेट नहीं होगा, जीरो रहेगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, केस 2 देखते हैं। केस टू में क्या लेना है हमें, सपोज कि हमने एक रिजिड सपोर्ट लगा दिया, rigid support in one direction या in axial direction, in axial direction one direction में हमने क्या लगा दिया, एक रिजिड सपोर्ट लगा दिया एंड टेम्परेचर is increased, ठीक है। उल्टा ही कर देंगे अगर टेम्परेचर डिक्रीज वाला केस आएगा तो हम खाली एक केस लेकर के चलेंगे, ज़्यादातर यही आता है क्वेश्चन में भी, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, ठीक है। टी डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है बाय है, ठीक है, टी डिग्री सेल्सियस। तो कैसा है केस डायग्राम होगा इसका ऐसा, ये L है, ये AB है। तो देखिए हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये क्या करेगा, फ्रीली एक्सपेंड होना चाहेगा, लेकिन यहाँ पे अब क्या लग गया, रिजिड सपोर्ट दोनों साइड, तो इस केस में कुछ thermal stress जनरेट होएगी। ओके, तो कैसे होएगी हम फॉर्मूला देखते हैं। अब ये फिगर में देखिए क्या करेगा, ये एक्सपेंड होना चाहेगा तो ये लगाएगा कुछ लोड, जिससे कि लगेगी स्ट्रेस, जो स्ट्रेस ये करेगा स्ट्रेस इस पे अप्लाई, इस सपोर्ट पे, सपोज ये सिग्मा ए कह दूँ, तो जिसके कारण एक लोड यहाँ पे रिएक्शन आएगा। ओके, या इसको लोड लिख लीजिए या स्ट्रेस लिखिए, एक ही बात है। तो यहाँ पे और इस डायरेक्शन में क्या आएगा, इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन आएगी। ठीक है, कौन अप्लाई कर रहा है रिएक्शन, कंप्रेसिव नेचर की आपके रिएक्शन RA और RB। ठीक है, कंप्रेसिव नेचर की क्या है रिएक्शन, जिसके कारण क्या जनरेट होएगा, हमारी thermal stress जनरेट होगी बॉडी में। ठीक है, अगर हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो ऐसे जनरेट होगी कंप्रेसिव नेचर की thermal stress जनरेट हो रही है। हो रही है सर। चलिए आगे देखते हैं, अब हम निकालेंगे कैसे। देखिए आप इस कंडीशन में देखिए, फिगर में देखिए कि इसकी चेंज इन लेंथ देखिए, अब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं लेकिन ये एक्चुअल में चेंज हो पाएगी नहीं हो पाएगी, इलोंगेशन हो पाएगा नहीं हो पाएगा बॉडी में, नहीं हो पाएगा क्योंकि फिक्स सपोर्ट है। तो डेल्टा ए बी आएगा आपका 0। ये पहला मेथड है सॉल्व करने का। मैं एक मेथड और बताऊंगा जिससे हमें आगे करने हैं सॉल्व। ये मेथड तो खाली थ्योरेटिकल के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, हम जो यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल वगैरह के लिए वो अगला मेथड दिखाऊंगा मैं। डायरेक्ट मेथड कुछ नहीं है, मतलब इससे ही डिराइव हुआ है वो भी, लेकिन वो तरीका हम याद रखेंगे कैसे करना है। ठीक है, डेल्टा ए बी क्या है, डिफ्लेक्शन डिफॉर्मेशन है ए बी की, तो वो रहेगी 0, कुछ चेंज इन लेंथ नहीं होगा। इसको मैं और लिख सकता हूँ कि डेल्टा एल टी मतलब कि फ्री एक्सपेंशन, यहाँ लिख लीजिए free expansion of A B plus ये लिखूंगा मैं डेल एल खाली is equal to 0। ये क्या है, एक्सियल इलोंगेशन, एक्सियल इलोंगेशन यहाँ पे क्या हो रही है लेकिन कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, एक्सियल इलोंगेशन या contraction form of axial elongation due to rigid support. ठीक है, आप यहाँ पे क्या मान रहे हैं, सपोज कि ये एक साइड से तो फिक्स है, लेकिन यहाँ से ये सपोज कि ये बी पॉइंट आगे चले गया। ठीक है, ए है ये बी, ये फ्रीली एक्सपेंड हो गया, फ्री एक्सपेंशन हुई, यहाँ तक पहुँच गया। तो हम लेकिन लोड क्या लग रहा था हमारा, लेकिन एक्चुअल में तो ये यहीं तक रहना चाहिए। ठीक है, अगर ये नहीं होता रिजिड सपोर्ट तो ये यहाँ तक जा सकता था फ्रीली एक्सपेंड होके। तो ये आ गया आपका डेल एल फ्री एक्सपेंशन, लेकिन हमने लगाया है लोड, are भी लग रहा है ना, लोड आर ए यहाँ लग रहा है, ठीक है। तो ये स्ट्रेस आर भी लग रहा है जो thermal stress प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये इस आर लोड के कारण ये क्या होगा, वापस इतना इतना वापस आ जाएगा, इसलिए टोटल डिफ्लेक्शन कितनी आ रही है आपके जीरो, डिफॉर्मेशन कितनी आ रही है जीरो, ठीक है। तो ये लग रहा है कंप्रेसिव आर बी, ठीक है। तो आगे देखते हैं कैसे ये जो आर बी है, अब देखिए फॉर्मूला कैसे आएगा। डेल एल फ्री एक्सपेंशन क्या होता है, एल अल्फा टी, ये एल है, L alpha T plus del L, बताइए क्या होगा, इलोंगेशन होगी ये इस या फिर कॉन्ट्रैक्शन होगी। देखिए आर बी कैसे लग रहा है कंप्रेसिव, तो ये आएगा minus R B L by A E, ये आएगा फॉर्मूला इक्वल टू 0। इसको इधर ले जाएंगे एल अल्फा टी, देखिए ये मैंने क्या बताया था कि यही है आपका thermal stress, तो मैं इसको लिख दूंगा thermal stress, और आर ए और आर बी सेम वैल्यू के है ना, आर ए और आर बी इक्वल है, तो ये हो गया thermal stress sigma T L by E, L से एल काटा, तो यहाँ से हमारे पे फॉर्मूला आया, ये एक प्लस हो जाएगा, सॉरी, thermal stress क्या हो जाएगा E alpha T, E alpha T हमारा आ गया thermal stress. कब, जब एक साइड से रिजिड सपोर्ट लगाया हो एक डायरेक्शन में, ई अल्फा टी। ओके, ये था मेथड वन। मेथड 2 मैं बता देता हूँ, देखिए डायरेक्ट कैसे याद रखना है आपको। एक कंपैटिबिलिटी इक्वेशन बनेगी, आपको डायरेक्ट ऐसे ही याद रखना है, del L T minus del L is equal to gap, is equal to gap. अभी बताता हूँ ये क्या चीज़ है। जब गैप नहीं होगा, जैसे इस केस में यहाँ पे गैप नहीं है इसके आगे, तो ये लगेगा 0, ठीक है। डेल एल टी, ये आपको इक्वेशन याद रखनी है, ये कैसे आई ये भी मैं बता दूंगा, अभी बताते हैं। Del L T minus del L 0, तो ये देख रहे होंगे आपकी यही इक्वेशन ये मैंने यहाँ पे बनाई है, बस यहाँ पे माइनस और प्लस का साइन चेंज आ रहा है। तो इस कंडीशन में जब ये वाला मेथड यूज़ कर रहे हैं, मेथड 2 जो हमें यूज़ करना है, इसमें हम क्या लेंगे कि ये लोड की जो हमें लोड लग रहा है आरबी, इसका साइन नहीं लेंगे। तो इसमें क्या लेना, no sign convention for del L, del L मतलब कि एक्सियल इलोंगेशन जब ले रहे हैं हम केस डेल एल, तब यूज़ हमें नहीं करना है साइन, ठीक है। तो हम डायरेक्ट, और इस केस में क्या कर रहे थे हम, इस केस में यहाँ पे यूज़ कर रहे थे यूज़ साइन, यहाँ लिख देते हैं यूज़ साइन, for del L, ठीक है, लिख लीजिए अपने उसमें। चलिए इसे रख देते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, वही है ई एल, ये क्या होता है एल अल्फा टी माइनस, यहाँ देखिए ये हमें वो नहीं लेना साइन, तो R B L by A E which is equal to 0, तो ये वही केस आ गया। यहाँ से ये क्या हो गया स्ट्रेस, तो सिग्मा टी ए ई आ गया, एल एल कट जाएंगे, ई अल्फा टी, ठीक है। ठीक है, तो आप ये याद रख लीजिए। अब मैं बताता हूँ गैप के बारे में क्या है, ये हम आगे सीरीज़ में ही पढ़ेंगे। चलिए मैं अभी बता देता हूँ। देखिए सपोज़ कि ये 1D था डायरेक्शन, ठीक है, यहाँ पे बीच में दे दिया मैंने गैप, ये गैप इसे कहते हैं गैप, ये गैप दे दिया, तो ये हमारा ये फॉर्मूला यूज़ हो जाएगा। आगे मैं अभी बताऊंगा, इसके यहीं छोड़ दीजिए, गैप का मैं भी आगे बताता हूँ, ठीक है। इतना याद हो गया आपको कि ये क्या होगा, E alpha T thermal stress. अब यहाँ पे इस केस में जो है 1D वाले केस में, 1D जहाँ पे सपोर्ट लगाया है एक डायरेक्शन में, यहाँ पे बताइए क्या एक्स डायरेक्शन में कोई थर्मल स्ट्रेन होगी? क्या एक्स डायरेक्शन में, ये एक्स डायरेक्शन, ये एक्स डायरेक्शन में क्या कोई थर्मल स्ट्रेन होगी? नहीं होगी सर, क्योंकि ये रिजिड सपोर्ट है, थर्मल स्ट्रेन नहीं होगी, ठीक है। लेकिन ये वाई डायरेक्शन तो है, चलिए अगले पेज में बताता हूँ। ये है वाई, सपोज वाई डायरेक्शन, ये एक्स डायरेक्शन और ये जेड डायरेक्शन, ठीक है। तो एक्स डायरेक्शन में सर आपने कहा कि थर्मल स्ट्रेन तो जीरो रहेगा, ये तो समझ आ गया हमको। सर ये वाई डायरेक्शन में क्या होगा, इन वाई डायरेक्शन, ये बताइए, Y direction epsilon Y thermal निकालना, थर्मल स्ट्रेन, ठीक है। In Y direction thermal strain अभी निकाल रहे हैं, कैसे निकालेंगे? देखिए ये यहाँ पे क्या लग रहा है, thermal stress कंप्रेसिव लग रहा है अभी, टेम्परेचर क्योंकि बढ़ा रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, अगर कम करेंगे तो टेंसाइल लगेगा। अभी हम यही केस मानिए अभी बस, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, कंप्रेसिव स्ट्रेस लग रहा है, तो स्ट्रेन बताइए वाई डायरेक्शन में। देखिए थर्मल स्ट्रेन बताना है वाई डायरेक्शन में, तो क्या होगा, थर्मल स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या होता है, ये एल है इस डायरेक्शन में लेंथ, तो ये हम मान लेते हैं डी, ठीक है, डी है, तो ये हो जाएगा आपका अल्फ़ा टी रहेगा इसमें, तो खाली अल्फ़ा टी फॉर्मूला होता है स्ट्रेन का, तो ये होगा। लेकिन साथ में आप देख रहे होंगे कि इसके कारण क्या हो रहा है, वाई में इलोंगेशन, ये कंप्रेसिव के कारण वाई में इलोंगेशन हो रही है, तो मैं क्या लिखूंगा प्लस म्यू, ये पढ़ा था हमने पॉइजन रेशियो में, म्यू सिग्मा है ना, सिग्मा टी बाय ई, तो ये आएगा आपका वाई डायरेक्शन में strain, thermal strain, thermal strain. अब हम सर हमें निकालनी है चेंज इन लेंथ, वाई में कितनी चेंज इन लेंथ आई, तो कुछ नहीं करना sir, change in length in Y क्या हो जाएगा, thermal strain इन वाई, उल्टा लिख दिया, thermal strain in Y is into D, D से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही आपकी क्या आ जाएगी, चेंज इन लेंथ आ जाएगी। ओके, इसे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिएगा बस। अब है जेड डायरेक्शन में भी इसी तरीके से हो जाएगा, इन जेड डायरेक्शन वो आप निकाल लेंगे, ये तो सेम ही रहेगा, बस डेल एल चेंज अलग आएगा। तो ये मैं यहाँ लिख देता हूँ epsilon Y thermal is equal to Z thermal, देखिए सेम ही आएगा। ओके, लेकिन ये डेल एल वाई सेम नहीं आएगा, वो आप निकाल सकते हैं कैसा आएगा, इनटू बस उसमें जितना डी जेड में लेंथ है वो कर देंगे। तो ये हो गया हमारा केस 2 ख़त्म। सर अब बढ़ाते हैं केस 3। केस 3 में क्या है, अब हमें सपोज कि दो डायरेक्शन में रिस्ट्रेन कर दिए बॉडी को रिजिड सपोर्ट लगा के, ये वाला और ये वाला सरफेस, मतलब पीछे वाला यहाँ से दिख रहा है, ये वाला, ठीक है। यहाँ लगेगा thermal stress एक्स डायरेक्शन का, ठीक है, ये थर्मल है, सिग्मा एक्स हमारा thermal stress in X direction, temperature बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तभी कंप्रेसिव लगा रहा हूँ मैं। सिग्मा एक्स, ये है सिग्मा वाई, सिग्मा वाई, ठीक है, ये हो जाएगा। अब हम केस लेते हैं हमारी आसानी के लिए कि हम डिराइव कर सकें कि ये जो एरिया है ना, एरिया है ना, एरिया, चलिए अभी बता दूँ पहले, फिर बाद में कर लेंगे एरिया को। एक्स डायरेक्शन में देखिए, in X direction, in X direction, X direction में बताइए क्या निकाल रहे हैं हम, हमें निकालना है thermal stress. कैसे निकालेंगे, वही कौन सा वाला, डेल्टा जो है क्या रहेगा, जीरो, डेल्टा ए बी दे देता हूँ, डेल्टा ए बी जीरो, ठीक है। तो मतलब ये एक्सपेंड हो सकता था, सपोज कि आप ये वाला एक सपोर्ट आपने हटा दिया तो ये इतना एक्सपेंड हो सकता था, कितना एक्सपेंड, फ्री एक्सपेंशन कितना, एल अल्फा टी हो सकता था। लेकिन यहाँ पे क्या लग गया, एक लोड लग गया, यानी कि स्ट्रेस लग गया सिग्मा एक्स का, सिग्मा एक्स का स्ट्रेस लग गया, जिसके कारण क्या हुआ, ये कंप्रेस हुआ, तो माइनस कंप्रेस हुआ है sigma X L by E, अब देखिए वाई में क्या है, वाई जो है कंप्रेस कर रहा है तो एक्स में क्या हो रही है, इलोंगेशन, तो plus mu sigma y by E into L, change in length है ना इसलिए इंटू एल आ रहा है, is equal to 0, is equal to 0। इससे आप सॉल्व करेंगे तो आप एक इक्वेशन मिलेगी सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई दो टर्म में। लेकिन हम सपोज करते हैं कि ये जो एरिया है, देखिए अब मैं बता दूं कि ये सिग्मा एक्स जो है ना अभी तो यहाँ पे इक्वल नहीं है सिग्मा वाई, ठीक है, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि एरिया दोनों का सेम हो, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया ज़रूरी नहीं है कि सेम हो, ठीक है। तो हम कंसिडर करते हैं कि ईजी रहे हमारा डेरिवेशन आ जाए कि ये एरिया सेम है, एरिया ये सपोज वन सरफेस है, ये टू सरफेस है, area 1 is equal to area 2, therefore sigma x equal to sigma y, ये सेम हो जाएंगी, ठीक है। एरिया 1 और एरिया 2 जो सेम है, ये कैसे हुआ, क्योंकि पता है हमें sigma equal to P by A होता है, जब ये सेम है और लोड तो सेम ही लग रहा है, लोड तो हमेशा सेम ही है, ठीक है ना, लोड तो हमेशा सेम आएगा, इधर भी लोड इधर भी लोड सेम, लेकिन स्ट्रेस अलग हो सकता था, लेकिन हमने वो भी इक्वल कर दिया अगर ये इक्वल है, एरिया इक्वल है, ठीक है। तो हम जब इसको ये कंसीडर करके एरिया इक्वल करके तो हमारा फॉर्मूला क्या आएगा, फॉर्मूला क्या आएगा, सिग्मा एक्स जो है सिग्मा वाई क्या है, thermal strain है, thermal stress है, कितना आएगा thermal stress, E alpha T upon 1 minus mu, ये आपका आ गया केस, ठीक है। ये आ गया thermal stress का। अब देखते हैं वाई डायरेक्शन में क्या निकालेंगे हम, ठीक है। वाई डायरेक्शन में thermal stress तो होगा नहीं, वो सॉरी जेड डायरेक्शन में, वाई में तो है ना, जेड डायरेक्शन खाली था, फ्रीली एक्सपेंड था, इसलिए स्ट्रेस तो होगा नहीं कोई thermal stress, जैसे यहाँ पे भी नहीं होगा। सेकंड केस कौन सा है, ये वाला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं thermal stress. अब हम निकालेंगे thermal strain. Thermal strain देखते हैं जेड डायरेक्शन में, thermal strain कैसे निकालेंगे, thermal strain कैसे निकालेंगे देख लीजिए, वही एक्स डायरेक्शन में, सॉरी जेड डायरेक्शन में देख रहे हैं तो फ्रीली एक्सपेंड हो सकता है, फ्रीली एक्सपेंड होगा तो अल्फा टी फॉर्मूला होता है thermal strain का, प्लस म्यू एक्स के कारण क्या हो रहा है जेड में एलोंगेशन, तो सिग्मा एक्स बाय ई, ये strain है इसलिए मल्टीप्लाई लेंथ से नहीं करना है, प्लस वाई के कारण भी क्या हो रहा है ऊपर एलोंगेशन, तो plus mu sigma y by E, ठीक है। ये आ गया आपका thermal strain. और क्या निकालना है, चेंज इन लेंथ निकालनी है जेड डायरेक्शन में, कि मल्टीप्लाई कर दीजिए लेंथ से, सिंपल। ओके, ये केसेस थे, तीन केस। अब देखते हैं फोर्थ केस जिससे क्वेश्चन आ सकता है, इससे भी आते हैं मतलब केस नंबर 4। देखिए अब क्या करा हमने, तीनों साइड को सारे फेस को हमने कंस्ट्रेंट कर दिया, रिजिड सपोर्ट लगा दिया, ये सब, ये सिग्मा एक्स, ऊपर से सिग्मा जेड, यहाँ से सिग्मा वाई, ठीक है, वो लिख लीजिए बाकी, ठीक है। हर जगह से कंस्ट्रक्ट कर दिया इसको। तो अब हम क्या निकालेंगे, सिग्मा टी निकालना है, ठीक है, वही केस है। लेकिन अब हम क्या यहाँ पे मानेंगे कि ये है बॉडी हमारी क्यूब मान लेते हैं, ठीक है। वैसे तो हमारा फॉर्मूला क्योंकि सारे अलग अलग आएंगे, sigma Z, sigma Y, thermal strength, सब सारे अलग आएंगे। हमारे इजी करने के लिए डेरिवेशन और जो क्वेश्चन में आती है, पेपर में आती है, वो क्या होता है, जैसे क्यूब दे दिया हमें, क्यूब क्या है, एरिया सेम तो strain सेम आएगी, लेकिन यहाँ तो thermal strain आएगी नहीं, वो तो जीरो है, thermal strain तो जीरो है, thermal strain आएगी आपकी जीरो किसी भी डायरेक्शन में, thermal strain जीरो है, ठीक है, thermal strain जीरो है, लेकिन thermal stress तो आएगी। कैसे आएंगे देखिए, वो thermal stress निकालने के लिए देखिए वही ये वाला केस ए बी ले लिया सरफेस पहले एक्स में, तो क्या होगा, इतना इसको एक सपोर्ट हटा दिया तो इधर जा सकता था freely expansion, L alpha T delta A B मान रहे हैं हम जीरो, ठीक है। क्यूब मान रहे हैं तो हम क्या मान रहे हैं यहाँ पे एरिया सेम है सारे, A1 A2 A3 जो भी है एरिया इक्वल है, एरिया इक्वल आएगा और लोड तो सेम ही होता है, तो यहाँ से क्या आ रहा है, sigma X sigma Y sigma Z सब क्या है equal, sigma T thermal stress, thermal stress, ठीक है, क्यूब के केस में, ठीक है। तो एल अल्फा टी ये बात देख रहे थे case, L alpha T free expansion था, लेकिन क्या लग गया सिग्मा एक्स, तो minus change in length sigma X, ठीक है, minus sigma X P L by A ही होता है, ये आ जाएगा। लेकिन वाई के कारण क्या हो रही है, plus mu sigma Y by E into जिसका जो वो था कितना था वो एल, और plus mu sigma Z by E into L is equal to 0। हमने बोला कि ये सब सेम है, एल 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 कट जाएंगे, एल एल कट जाएंगे सारे, एल एल कट जाएंगे, ओके। और क्या हो जाएगा, sigma x sigma Y same है, तो यहाँ से आएगा आपके पास answer sigma X equal to sigma X equal to sigma Y equal to sigma Z which is equal thermal stress कितना, E alpha T upon 1 minus 2 mu, 1 minus 2 mu,
Sir.
ओके, ये चीज़ें थी। thermal strain 0 होगी, तो ये था केस 4, हमने जब ले लिया इसको क्यूब मान लिया तो ये फॉर्मूला आएगा। सपोर्ट यील्ड केस 5 में क्या है, सपोर्ट यील्ड्स, यील्ड्स का मतलब क्या है, मूव हो जा रहा है सपोर्ट। हम जैसे हम टेम्परेचर लगा रहे हैं तो टेम्परेचर लगाएंगे इलोंगेशन होगी, जैसे ही वो रिजिड सपोर्ट को टच करेगा तो वो रिजिड सपोर्ट थोड़ा सा मूव कर गया, ठीक है। तो पहला उसमें भी हम टाइप लेते हैं, टाइप 1 ये लिखा है, ओके, टाइप 1। टाइप 1 में क्या है, देखिए टाइप 1 भी दो तरीके से हो सकता है। ये देखिए, ये सपोज मैंने जब पहले बनाया था, ये अब क्या है, ये सपोर्ट पहले इतना था, जैसे अब टेम्परेचर इंक्रीज़ किया, टी इंक्रीज़ किया, ये क्या हो गया, सपोर्ट यहाँ पहुँच गया, तो ये गैप आ गया डेल्टा, ठीक है, डेल्टा से यील्ड हो गया। ये हमारा एक्चुअल मैटर ये है, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ाया तो सपोर्ट यहाँ पहुँच गया, ठीक है, पहला केस। लेकिन एक और केस हो सकता है कि हमने पहले ही से ही गैप दे दिया हो हमें बीच में, सपोज ये डेल्टा गैप दे दिया, तो भी यही केस है यील्डिंग का, ठीक है। क्या करेंगे इसमें, देखिए फ्री एक्सपेंशन देखेंगे सबसे पहले, तो फ्री एक्सपेंशन निकालेंगे। जब भी ऐसा केस आएगा डेल्टा का फ्री एक्सपेंशन निकाल के देखेंगे। फ्री एक्सपेंशन क्या होएगा, free expansion L alpha T, L alpha T, free expansion L alpha T. अब हम क्या करेंगे, केस 1 लेते हैं इसके अंदर। केस 1 सपोज कि ये जो डेल एल टी निकाला है ये कम रह गया, मतलब फ्री एक्सपेंशन हुआ, फ्री एक्सपेंशन हुई, लेकिन ये जो गैप है वो पूरा फिल नहीं कर पाई, तो इससे कम रह गया ये। तो इस केस में thermal stress जनरेट नहीं होगी, thermal stress 0। Case 2 जब फ्री एक्सपेंशन ज़्यादा हो गई डेल्टा से, इस केस में थर्मल एक्सपेंशन होएगी, thermal stress लगेगी। अब वो कैसे निकालेंगे, अब वो हम देखते हैं। वही जो मैंने बताया था, इसमें मैं डिराइव करके दिखाता हूँ कि वो कंपैटिबिलिटी इक्वेशन कैसे आई। ये थी हमारी L, ये हमारा डेल्टा। अब मैंने बोला कि ये सपोज कि ये यील्ड हो गया ज़्यादा है ना फ्री एक्सपेंशन, तो ये यहाँ तक पहुँच गया। ओके, ये यहाँ तक पहुँच गया, तो ये क्या है हमारा, अभी देखिए ये यहाँ तक पहुँच गया, लेकिन ये लगा हुआ है हमारा सपोर्ट, तो वो क्या लगा रहा है अपोजिट डायरेक्शन में लोड या स्ट्रेस RB, ये बी पॉइंट है जो कि क्या कर रही है, स्ट्रेस जनरेट कर रही है, thermal stress अपोजिट डायरेक्शन में, जिसके कारण कि चेंज इन लेंथ होगा, यानी एक्सियल इलोंगेशन या एक्सियल कंप्रेशन होगी इस केस में, डेल एल, ठीक है ना, ये वाला इतना। और ये टोटली क्या है, पूरा फ्री एक्सपेंशन बताया मैंने, फ्री एक्सपेंशन है, फ्री एक्सपेंशन। ओके, तो अब देखिए फ्री एक्सपेंशन क्या दिख रहा है आपको यहाँ से, फ्री एक्सपेंशन Free expansion, free expansion minus कर देंगे डेल एल, तो डेल्टा के इक्वल आ जाएगा। यही मैंने बोला था कि यही क्या है आपकी कंपैटिबिलिटी इक्वेशन जो आपको याद रखनी थी। अगर ये यील्ड नहीं हो रहा होता, डेल्टा जीरो दिया होता तो ये जीरो दिखा देते, तब उससे आगे हम सॉल्व कर सकते थे। ठीक है, तो ये आपको इक्वेशन याद रखनी है। चलिए अब इसमें इस क्वेश्चन में देखते हैं कि ये सॉल्व कैसे हो रहा है। ये इक्वेशन है, तो डेल एल फ्री एक्सपेंशन कितना हो रहा है, L alpha T, L alpha T लिख दिया सर, माइनस डेल एल क्या है बोला मैंने, एक्सियल इलोंगेशन या कॉन्ट्रैक्शन, इस केस में क्या है कॉन्ट्रैक्शन, तो माइनस इस बोला मैंने जब ये यूज़ करेंगे तो इसका साइन नहीं लेंगे, तो माइनस RB upon A यानी कि सिग्मा टी एल, और एक ही वो है मटेरियल एरिया सेम होगा अगर बोला होगा सेम है तो, ठीक है, अगर ये प्रिज्मेटिक है बोला होगा तो sigma L by E which is equal to क्या डेल्टा। इससे हम सॉल्व करेंगे क्या आएगा हमारा, अगले पेज में बता देता हूँ। इसे सॉल्व करके हमारा क्या आ रहा है, इसे सॉल्व करके हमारा आ रहा है sigma T is equal to thermal stress क्या आएगा, L alpha T minus delta on L into A E, sorry A नहीं आएगा ना यहाँ। अगला केस, केस 2, ओके केस 2 क्या कह रहा है, अब दूसरे टाइप की यील्डिंग कैसे हो सकती है। सपोज कि हमने ये तो एक बार था, अब हमने से एक सपोर्ट के बीच में स्प्रिंग लगा दी सर, स्प्रिंग लगा दी, ये है L A point B point, ये मान लिया सी पॉइंट, इसकी स्टिफनेस है हमें सपोज गिवन की के स्प्रिंग है, के स्प्रिंग। तो अब देखिए ये जो है टेम्परेचर हमने बढ़ाया सर, टेम्परेचर बढ़ाया तो ये क्या होगा, फ्री एक्सपेंशन होना चाहेगा, फ्री एक्सपेंशन होनी चाहिए, तो ये क्या करेगा, लोड लगाएगा किस पे, स्प्रिंग पे, पी लोड लगाया या आर लोड लगाया इधर, तो वही स्प्रिंग क्या करता है, अपोज करता है, ठीक है, अपोज लोड को अपोज करेगा तो वो भी आर लगाएगा उल्टी डायरेक्शन में, ये पॉइंट है ए बी सी, ठीक है। स्प्रिंग की स्टिफनेस क्या होती है, K spring is equal to load by deflection, कितना लोड लग रहा है, आर बाय डिफ्लेक्शन मतलब कि डेल्टा बी सी, ठीक है, यहाँ से डेल्टा बी सी निकाल लेंगे, क्या हो जाएगा आर अपॉन के स्प्रिंग, ये भी रखते हैं साइड में। अब मैंने बताया कि डेल्टा टोटल ए सी क्या रहेगा हमारा, जीरो फिक्स है, डेल्टा ए सी जीरो है, इसका मतलब delta A B plus delta B C is equal to 0। Delta A B वही क्या, सबसे पहले फ्री एक्सपेंशन ले लेंगे, ये एल है, एल अल्फा टी माइनस क्या लग रहा है इधर, लोड लग रहा है जो, माइनस कितना माई प्लस तो वैसे लिखते लेकिन लोड कैसा लग रहा है, कंप्रेसिव ना, तो R L by L by A E लग रहा है, प्लस डेल्टा BC, मतलब कि ये आर अपॉन के स्प्रिंग, ठीक है, आर अपॉन के स्प्रिंग। लेकिन ये आर देखिए इस केस में भी कैसे लगेगा, आर कंप्रेसिव, इस स्प्रिंग में कैसे लग रहा है कंप्रेसिव, तो minus R is equal to 0। Okay, तो यहाँ से आप इसको यहाँ रख देंगे, आर कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से आर आएगा आपके पास A E alpha T, A E alpha T upon 1 plus A E by L। देखिए इस फॉर्म में रखेंगे तो फिर के स्प्रिंग, के स्प्रिंग। अब मैंने बताया कि ये ए ई बाई एल क्या है, ये आएगा R, A E by L क्या है आपका, स्टिफनेस बताई थी, स्टिफनेस ऑफ बार, बार की स्टिफनेस के बार, ठीक है। ए ई बाई एल क्या है, के बार, के बार होता है लोड बाय डिफ्लेक्शन। लोड क्या है, लोड लग रहा है कोई भी, पी बाय डिफ्लेक्शन क्या होता है फॉर्मूला, डेल एल का फॉर्मूला क्या होता है, P L by A E, load by deflection लिखा, पी एल बाई ए ई लिखा, तो पी पी से कट गया, तो क्या बचा ए ई बाई एल, ठीक है। तो ये बता दिया मैंने कि ए ई बाई एल क्या है, के बार। तो मेरा अब मैं इसको यहाँ से ये एरिया को नीचे ले जाऊँगा तो thermal stress आ जाएगा, temperature stress है, thermal stress क्या आ गया हमारे पे फॉर्मूला thermal stress का, E alpha T 1 plus K bar upon K spring, ठीक है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं अगर, तो डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे आप, सॉल्व हो जाएगा। के बार क्या है यहाँ पे, ए ई बाय एल, यहाँ से के बार निकाल लेंगे इस फॉर्मूले से, इसमें डालेंगे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लास्ट केस देखते हैं, ये तो हो गया हमारा केस 5, केस 6, केस 6 देखते हैं। केस 6 क्या है, thermal stress in composite bar. Composite bar आ गया भाई अब, कंपोजिट बार, कंपोजिट बार क्या होता है सर, सीरीज पैरेलल वाला देखा था जो हमने, मतलब कि देखिए ऐसा पहला उसमें लेते हैं series, first series, series, series कैसा होगा, दो मटेरियल हमने आपस में लगा दिया आगे एक के बाद एक, ठीक है, ए बी सी। तो देखिए सबसे पहले बताइए कि लोड क्या होगा, लोड सेम होगा दोनों मेटल में? जी हाँ, लोड सेम रहेगा, ये आपको कंडीशन याद रखनी है, चाहे वो सीरीज़ हो या पैरेलल हो, जो आगे पढ़ेंगे उसका लोड हमेशा सेम रहेगा दोनों मटेरियल में, जितने भी मटेरियल है लोड सेम है सर, लेकिन क्या स्ट्रेस सेम रहेगी? लोड तो सेम है पी पी, सर क्या स्ट्रेस सेम रहेगी दोनों मटेरियल में? नहीं, स्ट्रेस अलग रहेगी, sigma T in one ठीक है, is not equal to T in 2, अलग है क्योंकि एरिया अलग है तो इसलिए स्ट्रेस अलग आएगी, लोड सेम है। तो हम इसको क्या निकालना है, हमें अब निकालनी है ये thermal stress. तो मैंने बताया कि क्या यूज़ करेंगे। अब हम डेल्टा ए सी वाला फॉर्मूला यूज़ सकते हैं कि delta A C is equal to 0, उससे भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसे यूज़ नहीं करेंगे, हम लिखेंगे direct compatibility equation. Compatibility equation क्या कहती है, देखिए आप सबमिशन लगा देंगे, जब एक से ज़्यादा बॉडी आएगी तो सबमिशन और वही फॉर्मूला डेल क्या फ्री एक्सपेंशन माइनस क्या चीज़, free expansion minus summation of del L is equal to gap, इसमें गैप नहीं है तो यहाँ जीरो डाल दूंगा मैं, ये इक्वेशन लगाऊंगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे फ्री एक्सपेंशन का सबमिशन लेना है, तो एल सपोज ये L1 है, ये L2 है, तो L1 इसका अल्फ़ा 1 है, इसका अल्फ़ा 2 है, अल्फ़ा 2, तो L1 alpha 1 T plus L2 alpha 2 T minus minus आ गया। अब क्या लेना है इसमें लोड, देखिए वैसा तो कंप्रेसिव लग रहा है लेकिन इस केस में हम साइन कन्वेंशन नहीं लेते क्योंकि माइनस आ गया है बाहर, हमने लिख दिया पहले ही, इंक्लूड हो गया इसमें। माइनस क्या लिखेंगे, P L by A E, P common है, P L1 A1 E1 plus P L2 A2 E2 is equal to 0। देखिए दो हमें निकालना है दो value, thermal stress in 1 in thermal stress in 2, मतलब कि हमें दो इक्वेशन, पहली इक्वेशन यहाँ से आएगी, कैसे आएगी, ये हो जाएगा sigma 1 A1 sigma 2 A2, तो सिग्मा 1 और सिग्मा 2 में एक रिलेशन आ गई, फर्स्ट इक्वेशन, और यहाँ से आएगी सेकंड इक्वेशन जो बनेगी, ठीक है। इसको कन्वर्ट कर देंगे आप किसमें, सिग्मा 1 में, और इसको कन्वर्ट कर दीजिए सिग्मा 2 में, या आपकी मर्जी है कैसे भी रहने दीजिए, पी में रहने दीजिए, आपकी मर्जी। दो क्वेश्चन है, दो इक्वेशन है और दो अननोन है, सॉल्व करके आप निकाल लेंगे क्या, sigma T thermal stress in 1 और thermal stress in 2। Okay, तो ये था हमारा सीरीज़ का। अगर हमें दे दिया होगा गैप तब भी हम सॉल्व कर देंगे, कैसे करेंगे दिखा देता हूँ। सपोज कि ये था नॉन यील्डिंग, अब हमने सपोज कर दिया कि गैप आ रहा है सर, तो ये वाला कंडीशन बना दिया, क्वेश्चन में कर लेंगे वो, फर्स्ट सेकंड ये दे दिया हमें डेल्टा। बस हमें क्या करना है इस केस में, summation del free expansion minus del L is equal to delta करना है, बस सब चीज़ सेम रहेगी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन वो देखते हैं हमारा पैरेलल, उसके बाद हमारा ख़त्म topic thermal stress. सेकंड देखते हैं पैरेलल।
पैरेलल। उसके बाद एक और topic है जो कोई लोग पढ़ाते नहीं है लेकिन बताते नहीं, लेकिन क्वेश्चन कभी कभार आ जाते हैं उसके, hoop stress and strain, ठीक है, वो भी पढ़ेंगे। पैरेलल में क्या होता है देखिए कि ये मान लीजिए एक बॉडी है, ठीक है, सपोज ये बीच में हमने इन दोनों को कंबाइन कर रखा है, ये अलग मटेरियल का है और ये मटेरियल अलग है, बीच में एक ट्यूब अलग है, ये फर्स्ट है और ये दोनों सेकंड, ठीक है। देखिए हमें क्या है पता है, मैंने बताया था कि अल्फ़ा जिस मटेरियल का ज़्यादा होगा उसमें क्या होगी, उसकी फ्री एक्सपेंशन ज़्यादा होगा। अल्फ़ा सपोज की दे देते हैं हम alpha one, let alpha one is greater than alpha two, यानी कि free expansion of one is greater than free expansion of two, मतलब कि वन वाला जो अंदर वाला मटेरियल है वो ज़्यादा ऊपर जाएगा, ठीक है ना। ये सपोज ये इनिशियल था कंडीशन, कब ये हो रहा है सब कुछ, जब हम टेम्परेचर इंक्रीज़ कर रहे हैं। सपोज पहला केस, फर्स्ट टेम्परेचर हमने इंक्रीज़ किया, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज़ करें तो ऊपर जाएगा ये, ठीक है, चेंज इन लेंथ होगी, इलोंगेशन होगा, ठीक है। ये है इनिशियल केस, टेम्परेचर बढ़ाया और अल्फ़ा वन इसका बड़ा है बीच वाले का, तो ये ज़्यादा एक्सपेंड होएगा, फ्री एक्सपेंशन, तो ये और ये भी एक्सपेंड तो होगा क्योंकि टेम्परेचर बढ़ रहा है लेकिन कम होगा, ठीक है। ये इतना हुआ और ये उतना हुआ, लेकिन हमने बोला है सर ये तो कंपोजिट है, ये आगे जो लेयर लगी है ना ये तो फिक्स कर रखी है, ये है आपकी, ठीक है, अटैच कर रखी है दोनों को, रिजिड है, तो इसके कारण क्या हो रहा है सर, इसमें लगेगा एक इक्विलिब्रियम स्टेट आएगी जहाँ पे कि दोनों की चेंज इन लेंथ तो सर सेम आएगी, चेंज इन लेंथ सेम, क्योंकि इसको हमें खींचना पड़ेगा और इसको करना पड़ेगा कंप्रेस, इसको खींचना पड़ेगा ऊपर टेंसाइल लोड, इसमें करना पड़ेगा कंप्रेसिव लोड, ठीक है ना, समझ रहे हैं आप। तो जिस मटेरियल का अल्फ़ा वन ज़्यादा था उसमें हमें लगाना पड़ा कंप्रेसिव लोड, और जिसका कम था उसमें लगाना पड़ा टेंसाइल लोड, जिसके कारण एक equilibrium state I, change in length इतना आ गया। इस केस में भी मैंने वैसे पहले बताया था लोड तो सेम रहेगा, P1 is equal to P2, इससे आप एक इक्वेशन निकाल लेंगे, सिग्मा 1 सिग्मा 2, ये thermal stress है, ठीक है ना, सिग्मा 1 सिग्मा 2, ठीक है। यहाँ से आप सेम रहेगा, load is same, load is same, इससे फर्स्ट इक्वेशन से आप यहाँ निकाल लेंगे, ओके। लेकिन अब हम सर इसमें कैसे निकालेंगे thermal stress दोनों की, उसकी इक्वेशन मैं बताता हूँ। इसमें कंपेटिबिलिटी इक्वेशन यूज़ नहीं होगी, क्या यूज़ होगा वो मैं बता देता हूँ।
और आपने देखा होगा कि यहाँ पे हमें ज़रूरत भी नहीं पड़ी कोई सपोर्ट, रिजिड सपोर्ट लगाने की, तब भी हमारा thermal stress आ रहा है, क्योंकि ये दोनों आपस में बॉडी कनेक्टेड है, ठीक है, आपस में अटैच है, जिसलिए एक बढ़ेगा तो दूसरे को भी बढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसलिए thermal stress इसमें डेवलप होता है टेम्परेचर बढ़ने पे। इस केस में क्या है, हम कैसे निकालेंगे thermal stress, उसके लिए हम ये देखिए change in length, change in length दोनों में क्या हो रही है, सेम, तो एक्चुअल एक्सपेंशन तो दोनों में सेम होना चाहिए sir. Actual expansion of one is equal to actual expansion, expansion लिख रहा हूँ क्योंकि ये टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, इससे सब बढ़ रहा है, इलोंगेशन हो रही है, ठीक है। ये इसका मतलब क्या होगा, free expansion of one, actual expansion देखिए इस जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट वाले में क्या हो रही है, एक्चुअल एक्सपेंशन, तो मतलब ये आपका फ्री एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है, फ्री एक्सपेंशन हुआ इतना ज़्यादा, लेकिन हमें थोड़ा सा माइनस लगा क्योंकि लोड लगा कंप्रेसिव, तो माइनस आएगा। माइनस कौन सा चेंज इन लेंथ, आपकी एक्सियल चेंज इन लेंथ वाला फॉर्मूला PL by AE वाला, किस कारण, तो लोड लग रहा है उसमें कंप्रेसिव, तो minus PL by AE, P by A हो गया, A P by A1 क्या हो गया आपका सिग्मा वन, तो यहाँ sigma one L, sigma one L, L क्या है, एल तो सेम ही है देखिए दोनों का, इनिशियल एल इसमें सेम रहेगा यहाँ पे, ठीक है। P one L by A E, E बचेगा E1, और यहाँ क्या हो गया delta T2 free expansion of 2, देखिए सेकंड वाले को फ्री एक्सपेंशन तो हो रहा है, फ्री एक्सपेंशन तो हो रहा है, लेकिन टेंसाइल लग रहा है और बढ़ेगा थोड़ा सा, और खींच दिया हमने तो plus sigma 2 L by E2, ठीक है। इसको मैंने लिखा नहीं था, यहाँ से लिख देते हैं आप, एल अल्फा टी होता है ना, एल एल तो एल ही है, L alpha 1 T minus this is equal to L alpha 2 T plus this, तो एल एल कट जाएंगे सब जगह से। यहाँ से आप तो ये ड्राइव कर रहा हूँ, डायरेक्ट लिखिए सिग्मा इक्वेशन 2 लिखते हैं डायरेक्ट, आप सॉल्व कर ही लेंगे, क्वेश्चन में करवाएंगे हम, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन यहाँ से आ गई थी P1 equal to P2 से, सेकंड इक्वेशन यहाँ से आ गई है, ठीक है। तो ये था हमारा पैरेलल और सीरीज की कंडीशन। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लास्ट Topic देखते हैं। Last topic hoop stress and hoop strain. Hoop stress and hoop strain का क्या था sir? Hoop stress and hoop strain मतलब कि क्या होता है, रिम और टायर वाला केस, ठीक है, rim tyre, hoop stress and strain, hoop stress and strain, ठीक है। सपोज कि एक रिम है, एक रिम है, hoop stress and strain, ये है हमारे रिम, एक रिम जिसका डाया है रिम डाया है डी, ओके, रिम का मैंने डाया ले लिया डी, डी से डिनोट कर दिया, D is equal to rim diameter. अब दे रखा है एक टायर, टायर का क्या होगा, हमेशा टायर का हमारा डायामीटर हमेशा कम रहेगा रिम के डायामीटर से इनिशियली में। तो लिख देता हूँ इनिशियली डाया, और ये लिख देता हूँ डी से डिनोट कर देंगे डी से, छोटा d, small d is equal to क्या, टायर का dia. Initially dia of tyre is less than dia of rim, ठीक है, क्योंकि हमें तो टेम्परेचर देखना है, क्या कहाँ यूज़ आएगा टेम्परेचर का, इस यहाँ यूज़ आएगा। डाया टायर का कम है तो हम क्या करेंगे, उसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे, इस पर इन्फ्लेट किया, टेम्परेचर बढ़ा के, टेम्परेचर बढ़ाया तो हमें क्या हुआ, उसे हमने रिम से डायमीटर के बराबर कर दिया। टेम्परेचर बढ़ाने के बाद फाइनल डाया क्या हो गया उसका, रिम का डाया जितना है, ठीक है। तो इनिशियल डाया तो हमारा है, इसलिए मैंने लिख रहे हैं डी, डी क्या है आपका, initial dia, initial dia. Tyre का देखते हैं ना, टायर को हमने हीट लगा रहे हैं, सब टायर पे देखना है हमें, टायर हमारा मेन है। टेम्परेचर जो है वो टायर में अप्लाई कर रहे हैं, टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज, ठीक है। टायर को देखेंगे, टायर का जो डाया था वही हमारा इनिशियल डाया होगा, इनिशियल डाया। और फाइनल डाया मैंने बोला कि टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो क्या होगा, डिक्रीज इंक्रीज होगा टायर का डाया, तो फाइनल डाया हो जाएगा डी, ये हो जाएगा फाइनल डाया, जो कि इक्वल है किसके, रिम के डाया के, ठीक है। यहाँ देख रहे हैं ना आप, रिम डाया या फाइनल डाया यहाँ लिखते हैं, ठीक है। अब देखते हैं डेरिवेशन कैसे आएगी। देखिए strain क्या होता है, strain मैंने बताया है, strain क्या होता है, change in dimension upon original dimension. तो यहाँ आ रहा है सरकमफ्रेंस का यूज़, तो circumference, change in circumference, change in circumference upon original circumference, ठीक है। strain क्या हो जाएगी यहाँ पे, चेंज इन सरकमफ्रेंस मतलब कि final minus initial, pi circumference क्या होता है, पाई 2 पाई are या pi d, final pi d हो जाएगा, initial this upon original, initially क्या था स्मॉल डी, तो ये पाई पाई कट जाएंगे, तो d minus small d by d आपका आएगा क्या, strain, hoop strain लिखा ना यहाँ तो hoop strain, ठीक है। तो ये लिख लीजिए, यहाँ पे आएगा hoop strain, hoop strain, hoop strain, तो hoop strain आ गया, तो हुप स्ट्रेस क्या आ जाएगी, भैया हुक्स लॉ फॉलो करेंगे और अप्लाई कर दो क्या, Hooke's law, stress equal to strain into E, strain into मतलब hoop strain into D minus D upon D into E. Sir यहाँ पे तो टेम्परेचर का यूज़ दिख नहीं रहा कहीं, फॉर्मूला में आए नहीं, तो यूज़ कहाँ आएगा वो दिखा देते हैं। जो ये हुप स्ट्रेन है यही क्या है आपका thermal strain, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ा के हम टायर का रिम के ऊपर चढ़ा रहे हैं, thermal strain. जो हुप स्ट्रेन है वही thermal strain है, मतलब कि D minus D by D is equal to alpha T। यहाँ से जो आपको दिया होगा, अगर टी निकालना है टी निकालें, डी निकालना है कोई सा भी तो डी निकालें, ठीक है। तो ये था हमारा topic hoop stress and strain, इतना ही था ये। तो यहाँ पे ख़त्म होता हमारा thermal stress का topic. ओके, तो इसके मैं क्वेश्चन कराऊंगा अगले लेक्चर में, ठीक है। और इसके आप शॉर्ट नोट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सेंड कर दूंगा, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मिलते हैं फिर अगले लेसन में, अगले हमारे लेक्चर में। Thank you for watching, bye bye.